सो दोस्तों, आप थंबनेल देख के समझ गए होंगे कि आज की वीडियो कितनी इंटरेस्टिंग होने वाली है। एक्चुअली मेरे पास काफी सारे कॉल्स आए, मैसेज आए, कमेंट्स भी आए कि सर आप ये बताइए कि क्या हम GST नंबर अपने घर के एड्रेस पे, यानी कि जो हमारा Residential Address है, क्या उस पे अपना GST नंबर ले सकते हैं, अपनी फर्म उस पर रजिस्टर्ड करा सकते हैं, कंपनी अपनी रजिस्टर्ड करा सकते हैं GST के अंदर? तो क्या हमें ऐसा करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, बात करेंगे इस वीडियो में। अगर हम ऐसा करते हैं तो हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो दोस्तों वीडियो होने वाली है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, इसलिए मैं आशा करता हूं कि वीडियो को आप पूरा देखेंगे। नमस्कार, मैं deepakbaisla आपका स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel पर। गाइस, चैनल पर नए हो तो वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे लाल बटन को दबाएं ताकि कोई भी वीडियो आए तो आपको सबसे पहले मिले, आप उसे मिस ना करें। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं करा है तो प्लीज ज्वाइन करें, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, क्योंकि वहां पे हम आपको देंगे टैक्सेशन और फाइनेंस से रिलेटेड डेली अपडेट्स। तो दोस्तों अब बात करते हैं मुद्दे की। बेसिकली जैसे कि आपको पता है कि GST डिपार्टमेंट की तरफ से special drive चालू हुई है, एक मुहिम जारी हुई है जिसके अंदर GST जो डिपार्टमेंट्स ऑफिसर्स हैं वो सारे के सारे फिजिकल वेरिफिकेशन करने वाले हैं आपके प्रीमाइसिस का। सो, इसी को लेकर दोस्तों मेरे पास काफी सारे क्वेश्चन आए। सर आप ये बताइए कि हमने GST नंबर तो अपने Residential Address पे ले रखा है, लेकिन काम हम कहीं और कर रहे हैं। देखिए, आप GST नंबर अपने घर के एड्रेस पे ले सकते हो या नहीं ले सकते हो, ये पहला क्वेश्चन आता है, पहले इसकी बात करेंगे। सो देखिए, GST लॉ के अंदर ऐसा कहीं नहीं लिखा कि आप अपनी GST फर्म अपने Residential Address पर रजिस्टर्ड नहीं करा सकते। इसका मतलब हम ले सकते हैं और वहां से अपना कोई भी बिजनेस अगर हम करना चाहते हैं, ऑनलाइन बिजनेस करना चाहते हैं, कुछ सर्विसेज प्रोवाइड करना चाहते हैं, जैसे मैनेजमेंट कंसल्टेंसी का हो गया या चार्टर्ड अकाउंटेंसी का हो गया, कुछ भी अगर हम सर्विस देना चाहते हैं तो वो सब हम कर सकते हैं। लेकिन बात करूंगा उन वाले केसेस के अंदर, सर मान लो मेरा GST एड्रेस तो मेरे घर का है, ठीक है, लेकिन जो मेरा मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है वो मेरा किसी और लोकेशन पे एग्जिस्ट करता है, या मैं कह सकता हूं कि मेरा GST एड्रेस पे मैंने अपना GST नंबर फर्म रजिस्टर्ड करा रखी है, लेकिन जो मेरा स्टॉक जहां पे मैंने मेंटेन कर रखा है, मैं होलसेल डिस्ट्रीब्यूशन का काम करता हूं, मैं रिटेल डिस्ट्रीब्यूशन का काम करता हूं, तो उसके लिए मैंने स्टॉक या गोडाउन मैंने कहीं और लोकेशन पे बना रखा है, तो क्या सर हमें उस केस में प्रॉब्लम आ सकती है? तो सर देखो, बिल्कुल प्रॉब्लम आ सकती है। प्रॉब्लम इस सेंस में आ सकती है कि आपने GST नंबर तो ले रखा है घर के एड्रेस पर, लेकिन जो आपका गोडाउन है या जहां पे आपकी मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटीज चल रही है, जो आपने प्लांट लगाया हुआ है या आपने कहीं और कोई कॉर्पोरेट ऑफिस बनाया हुआ है, सो ऐसा पॉसिबल है। लेकिन आपको यहां पे ध्यान क्या रखना है कि जो आपका एड्रेस है, जहां पे आपकी एक्चुअल एक्टिविटीज हो रही हैं, वो आपके GST नंबर के अंदर एड्रेस अपडेट होना चाहिए। इसका मतलब क्या है, मैं ये नहीं कह रहा कि आपका GST नंबर पे जो एड्रेस है आपको उसको हटा देना है घर वाले को, आप उसको रजिस्टर्ड एड्रेस रख सकते हो, लेकिन आपने यहां पे एक छोटा सा काम करना है कि आपने additional place of business add करना है।
एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस, ध्यान से सुना दोस्तों, इसलिए कहता हूं कि वीडियो को आप पूरा देखें ताकि आप कोई भी पॉइंट मिस ना करें। आपने additional place of business add करना है अपने GST में, यानी कि आप क्या दिखा रहे हो कि मेरा रजिस्टर्ड एड्रेस तो ये वाला है, जहां पे कोई भी आप नोटिस देना चाहते हो, कुछ भी आप इशू करना चाहते हो, कुछ भी डिटेल्स आपकी जो अवेलेबल होंगी वो आपकी घर के एड्रेस पे हो सकती है। लेकिन जहां पे मेरी एक्चुअल एक्टिविटीज हो रही हैं, जहां पे मेरा मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगा हुआ है, जहां पे मेरे एम्प्लॉइज, मेरे वर्कर्स काम कर रहे हैं, जहां पे मैंने स्टॉक मेंटेन कर रखा है, मेरा गोडाउन है, दोस्तों वो एड्रेस आपका GST में एज अ एडिशनल प्लेस आप उसको ऐड कर सकते हो, या फिर आप उसको प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस भी ऐड कर सकते हो। तो ये, ये काम आपको जरूर करना है, क्योंकि जो अभी, अ, GST डिपार्टमेंट की तरफ से मुहिम जारी हुई है जिसके अंदर अभी फिजिकल वेरिफिकेशन हो रही है, तब ये क्वेश्चन मेरे पास आए, तो मैंने सोचा कि मैं इस वीडियो के थ्रू आपको बताऊं कि आप ऐसा नहीं कि नहीं कर सकते। डिपार्टमेंट GST लॉ के हिसाब से आप लोगों को डरने वाली बात नहीं है, मतलब GST लॉ को मना नहीं करता कि भाई आप अपने रजिस्टर्ड एड्रेस पे जो है फर्म नहीं बना सकते, आप बना सकते हो, वहां पे फर्म ओपन कर सकते हो। आप सर्विस का काम करो तो आप छोटा सा ऑफिस लेके वहां पे काम कर सकते हो अपने घर के उसमें, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ऐसा नहीं कि वो आपका कॉमर्शियल, जो कॉमर्शियल एरिया होना चाहिए, कॉमर्शियल लैंड होना चाहिए, कॉमर्शियल प्रॉपर्टी होनी चाहिए, ऐसा बिल्कुल भी जरूरी नहीं है। लेकिन हाँ, अगर आप कोई और एक्टिविटीज कर रहे हो उस रजिस्टर्ड एड्रेस के अलावा, वो सिर्फ आपने क्या कर रखा है, सिर्फ रजिस्टर्ड एड्रेस दे रखा है कि बस यहां पे रजिस्टर्ड एड्रेस है, मैंने घर का एड्रेस दे दिया फर्म को रजिस्टर्ड करने के लिए, वो ठीक है। लेकिन what about जो आपकी एक्टिविटीज एक्चुअली में हो रही है, आप जो काम कर रहे हैं, आपके जो वर्कर्स जहां पे काम कर रहे हैं, आपके एम्प्लॉइज काम कर रहे हैं, आप खुद काम कर रहे हैं, वो एड्रेस क्या है दोस्तों, ये मैटर करता है। तो इसके लिए आपको अपने GST नंबर के अंदर अगर आपने अभी तक अपडेट नहीं करा है अपना एड्रेस तो प्लीज जाके अपडेट कर लें, क्योंकि इस मुहिम के अंदर आपके एड्रेस की डिटेल्स, आपके एड्रेस की डिटेल्स पूरी अपडेट होनी चाहिए GST सर्टिफिकेट के अंदर। आपने नहीं करी है तो उसके आप एप्लीकेशन ऑनलाइन फाइल कर दें और उसके अगेंस्ट में ऑनलाइन कॉपी अपने पास जरूर रखें। और तीसरा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, आपको घर के एड्रेस पर भी साइन बोर्ड जरूर लगाना है। क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चेक होंगे वो इस वीडियो में मैंने डिटेल में समझाया, तो ये आप इस वीडियो को रेफर कर सकते हो, वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। और दोस्तों ये जो मुहिम जारी हुई है ये हर किसी की फिजिकल वेरिफिकेशन नहीं होने वाली है। मैंने इसके लिए भी लोग काफी कंफ्यूजन था, तो इसके लिए भी मैंने ये वीडियो बनाई है। इसका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, वीडियो को जरूर रेफर करें, आपकी सारी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी। हर किसी की फिजिकल वेरिफिकेशन नहीं होने वाली है, किसकी होने वाली है वीडियो को रेफर कर ले। सो आशा करता हूं वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी क्वेरी, कुछ भी सजेशन है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं, हमारी टीम आप तक पहुंचकर उसका रिप्लाई करेगी। और दोस्तों इस वीडियो ने आपको कुछ ना कुछ सोल्यूशन प्रोवाइड किया होगा, इसे दोस्तों वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे लाल बटन को दबाएं ताकि ऐसे ही वीडियो आपको टाइम टाइम पे मिलती रहे। Thank you.